Hello guys, welcome back to my channel, welcome to financemarket, welcome to another video. Guys, इस वीडियो के अंदर Centralbankofindia के बारे में हम लोग बात करेंगे और Centralbankofindia के अंदर कुछ न्यूज़ है जिसको आपको मैंने अपडेट करना था, लेकिन मैं थोड़ा सा लेट आपको अपडेट कर रहा हूँ। लेकिन आपको ये चीज़ अगर नहीं पता है तो आज पता चल जाएगी और आपको जानना ज़रूरी है अगर आप एक इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करके रखा हुआ है तो। सबसे पहले फ्राइडे के दिन की सिचुएशन को ऑब्जर्व करें तो 14.25 के ओपन प्राइस के बाद 13.50 का लो बनाता है एंड 14.30 का हाई बनाता है। 52 वीक लो अगर आप देखेंगे तो 10.10 का है और 52 वीक हाई है 22.40 का। लोअर सर्किट बैंड लगा था 11.40 का, अपर सर्किट बैंड लगा था 17.10 का। Ninety five lakh sixty thousand three hundred eighty seven quantities trade होती हैं। 13.70 की क्लोजिंग देता है, लगभग 3.86% डाउन अपने लास्ट क्लोजिंग प्राइस के रिस्पेक्ट में, जो कि 14.25 का था। मार्केट कैप अगर आप देखें तो 8,049.52 करोड़ है। डिलीवरी अगर आप देखेंगे तो 53% के आसपास डिलीवरी ली गई है। बीएसई के ऊपर भी अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे भी आपको वॉल्यूम कम नहीं है, बहुत लगभग इक्विवेलेंट ही है। ठीक है, तो ये अब हम लोग बात करते हैं इसके अंदर की शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में थोड़ा सा, क्योंकि इसके बारे में जानना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो देखिए यहाँ पे मैं दो क्वार्टर्स की बात करूँगा, सितंबर 2020 और जून 2020। सितंबर 2020 में, जून 2020 में सबसे पहले देखें तो प्रमोटर्स के पास जो स्टेक थी 92.4% थी, ठीक है, यानी 92.4% होल्डिंग थी प्रमोटर्स के पास, जिसका 0% गिरवी है, लेकिन लॉक 70.69% लॉक था। एफ आई आईज अगर देखेंगे जून 2020 में तो 0.2% के साथ थे, D I I zero, four point four five, four point five percent के साथ थे, पब्लिक शेयर होल्डिंग 2.9% थी। वहीं अगर हम सितंबर 2020 की बात करेंगे तो प्रमोटर्स के पास 89.8% स्टेक हो जाती है, घट जाती है 92.4 से, और होल्डिंग अगर आप देखेंगे तो 89.8% में से 0% गिरवी है। लॉकिंग अगर हम देखें तो 70.51% यहाँ पे भी लॉक है। एफ आई आईज अगर आप चेक करेंगे तो 0.2% के साथ बने हैं, वहीं डी आई आईज देखें तो 7.2% के साथ हैं, पब्लिक शेयर होल्डिंग देखें तो 2.9% यहाँ पे भी है सितंबर क्वार्टर में, और अदर कैटेगरी वाले इन्वेस्टर्स यहाँ पे ज़ीरो दिखा रहे हैं, लेकिन पब्लिक होल्ड, पब्लिक शेयर होल्डिंग में रिटेल इन्वेस्टर्स आते हैं जिनकी होल्डिंग है 2.9%। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो Centralbankofindia के अंदर आने वाले टाइम में हो सकता है तेज़ी आ जाए, क्योंकि यहाँ पे एक अपडेट है, जो अपडेट यही है कि फंड रेज को लेकर के कुछ अपडेट है, और यहाँ पे आपको जानना ज़रूरी है कि कितना फंड रेज करने वाला है। हालांकि डेट जो है उसके लिए अभी तक इस न्यूज़ के अंदर अपडेटेड नहीं है, ये एक प्रपोजल था Centralbankofindia के लोग की तरफ से, जिसको इसके बोर्ड ने अप्रूव कर दिया है। ये डेट मैं आपको बताना चाहूँगा एलेवेंथ दिसंबर 2020, यानी eleventh December Friday, last Friday को इस बैंक ने ये चीज़ अपडेट करी है और वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो ये देख सकते हैं आपके सामने न्यूज़ है, Central Bank of India to raise up to 500 crore by issuing bonds. यानी अगर आप ध्यान से देखें इसको तो इसमें चीज़ें जो मेंशन है आपको बताना चाहूँगा, अब मुझे ध्यान से सुनिएगा, आपको सब समझ में आ जाएगा। Centralbankofindia जो है पाँच सौ करोड़, पाँच सौ करोड़ रुपए, 500 करोड़ रुपए जो है बेसल थर्ड के कंप्लायंट बॉन्ड्स को इशू करके अरेंज करने की बात कहा है। जो कैपिटल रेजिंग कमेटी है बोर्ड की, इस the capital raising committee board of the bank, यानी इस बैंक के बोर्ड की जो कैपिटल रेजिंग कमेटी है, दिसंबर एलेवेंथ को उनकी एक मीटिंग हुई थी और मीटिंग में कंसीडर किया गया और कंसीडर करने के बाद अप्रूव कर दिया गया कि 500 करोड़ के कैपिटल फंड्स को वो रेज करेंगे। इस मीटिंग ने ये भी बात बताई है कि ये जो 500 करोड़ जो ये 500 करोड़ रुपीस जो ये रेस करेंगे, कैसे करेंगे? Non convertible redeemable unsecured Basel third के कंप्लायंट टीयर टू बॉन्ड्स को इशू करके। और ये इशू किस नेचर के रूप में करेंगे? प्रो प्रोमिसरी नोट्स के रूप में। हाँ जी, promissory promissory note. Promissory note आपको पता होना चाहिए क्या होते हैं। बेसिकली एक तरीके का एक डेट इंस्ट्रूमेंट होता है, राइट। आप यहाँ देखते चलिए, स्क्रीन पे भी आपको दिखाना ज़रूरी है। ओके, सो आप यहाँ देखें तो प्रोमिसरी नोट एक तरीके के डेट इंस्ट्रूमेंट होता है जिस जो एक प्रॉमिस होती है जिसमें जो इशूअर होता है, यानी जो इशू करता है इस इंस्ट्रूमेंट को, जो बैंक है वही इशू करेगा जिसको अरेंज करना है मनी या कैपिटल, तो वो लेंडर को एक रीपे करने के लिए प्रॉमिस करता है। वो प्रिंसिपल अमाउंट और उसके साथ एक सर्टेन इंटरेस्ट होता है, दोनों मिला करके उसको रीपे करना होता है। और ये किसी भी कंपनीज या इंडिविजुअल को अलाउ करता है कि वो बैंक्स के अलावा भी और फंड्स कलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, इस इंस्ट्रूमेंट के के ज़रिए या इस डेट इंस्ट्रूमेंट को यूज़ करके। तो प्रोमिसरी नोट के रूप में जो है ये बैंक अपने non convertible redeemable unsecured Basel third compliant tier two bonds को इशू करेगा, जिसके जरिए 500 करोड़ रुपीस अरेंज कर पाएंगे। इसके अलावा सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात आपको ये भी जाननी है कि यहाँ पे इस बैंक की तरफ से जो है रिक्रूटमेंट प्रोसेस स्टार्ट होने वाला है। और जो स्टार्ट होने वाला नहीं, बेसिकली अभी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस चल रहा है इस समय। अभी आपको रिक्रूटमेंट नहीं हो रहा है, अभी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस चल रहा है। और Centralbankofindia की जबलपुर साइड में, जबलपुर रीजन में इनको कुछ इनके कुछ ऑफिशियल्स की वैकेंसीज खाली थी, तो उस वैकेंट सीट्स को भरना है, जिसके लिए इनका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट कर दिया है इन्होंने। दिसंबर ट्वेल्थ को इनका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट हुआ था और 28 दिसंबर, दिसंबर 28 तक जा कर के एंड होता। तो इस, इस टाइम पीरियड में रजिस्ट्रेशन कराएंगे लोग और उसके बाद जो है बैंक का जो रिक्रूटमेंट बोर्ड है वो रिक्रूट करेगा और कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे उसमें अप्रूवल की प्रॉपर नीड होती है, तो वो सब बैंक का बोर्ड करेगा। तो it's all up to banks board. तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको ज़रूर पता होना चाहिए। अब आपको दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि Centralbankofindia ने कितने रिटर्न परसेंट दिए हैं अभी तक, तो वो भी हम लोग आप जान लेते हैं। रिटर्न परसेंट सुनने के बाद शायद आपका दिमाग ख़राब हो जाए, लेकिन जो सच्चाई है वो आपको पता होना ज़रूरी है। ईयर टिल डेट में Centralbankofindia ने 23.46% का रिटर्न शो किया है नेगेटिव, वन वीक में 8.05 का नेगेटिव, एक महीने में 16.60 का पॉजिटिव, तीन महीने में 13.29% का नेगेटिव, सिक्स मंथ में 16.72% का नेगेटिव, एक साल में 25.54% का नेगेटिव, दो साल में 56.37% का नेगेटिव, तीन साल में देखें तो 82.048% का नेगेटिव रिटर्न है। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको पता होना चाहिए और सच्चाई कड़वी होती है, सबको पता है। तो अब यहाँ पे अब आप पूछ रहे होंगे कि इसमें तेज़ी कब आएगी, राइट? यही यही दिमाग में चल रहा होगा क्वेश्चन। ओके, नो प्रॉब्लम। यहाँ तेज़ी की बात अगर करें तो देखिए तेज़ी आ सकती है बैंक्स में। बेसिकली बैंकिंग सेक्टर की हालत आपको पता है, कोविड नाइन्टीन से जुड़ी हुई जितनी सिचुएशंस थी, पैंडमिक को लेकर के हालत पूरे देश के अंदर ख़राब थी और इसका असर सारे बैंकिंग बैंक्स पे देखने को मिला। हालांकि कुछ बैंक्स रिकवरी की लाइन में आके खड़े हो चुके हैं, लेकिन अभी भी जो स-, से, जो आपका supreemcourt है उसके हाथ में जो बैंक्स के एनपीए रिकग्निशन को लेकर के एक स्टे लगा हुआ था, एक रोक लगी हुई थी, उसके ऊपर अभी जुडिशरी का वर्डिक्ट आना बाकी है। जुडिशरी ने उसको वर्डिक्ट को you know reserve कर लिया है और जल्दी ही उसको रिलीज़ कर सकती है। तो वो एक बहुत ही बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ होगी बैंकिंग सेक्टर के लिए। और इसके अलावा सबसे बड़ी पॉजिटिव बात ये भी होगी कि अगर supreemcourt किसी किसी इस तरीके का फैसला ना ले, किसी भी एडिशनल फंड को you know additional financial help के लिए फर्दर किसी तरीके का ऑर्डर ना पास करे, नहीं तो फिर बैंकिंग सेक्टर के लिए बहुत दिक्कत वाली बात हो सकती है। क्योंकि मॉरेटोरियम से जुड़े हुए जितने लो इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट था, दो करोड़ से नीचे या दो करोड़ के बराबर तक के जितने लोग बोरोवर्स थे उनके ऊपर जो इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट या कंपाउंड इंटरेस्ट लगना था उसको तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने वेव ऑफ कर दिया, लेकिन उससे ऊपर के लोग जो हैं वो अभी भी पिटिशन फाइल करके रखे हुए थे supreemcourt के अंदर कि उनके भी कैपिटल, उनके भी सीआई को यानी कंपाउंड इंटरेस्ट को वेव ऑफ किया जाए और लोन का जो मॉरेटोरियम पीरियड है उसको छः महीने से बढ़ाया जाए और राइट इस तरीके की बातें लोगों ने पिटिशंस में फाइल फाइल करी हैं, जो कि बैंकिंग सेक्टर के या इंटर जो बैंक एसोसिएशन है, बैंक एसोसिएशन है जो इंडिया का, इंडियन बैंक एसोसिएशन उसके खिलाफ है। तो ये पॉइंट्स हैं, कुछ आपको पता होना चाहिए। और रिटर्न तेज़ी इसके अंदर आएगी, लेकिन जब बैंकिंग सिचुएशन सब थोड़ा सही होगी तभी इसके अंदर तेज़ी आएगी। और रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल भी आपको मैं बताना चाहूँगा, आपको पता होना चाहिए इस बैंक के रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल को लेकर के। तो देखिए यहाँ पे पांच मूविंग एवरेजेस में से पांचों के पांचों पे ये बुलिश नहीं है, बेरिश है। एक है 50 डेज़ का मूविंग एवरेज जिसके ऊपर 12.27 के ऊपर बुलिश है। ये डेली बेसिस पे देखें तो बहुत ही ज़्यादा बेरिश है। वीकली बेसिस पे देखेंगे तब भी आपको बहुत ज़्यादा बेरिश मिलेगा। वहीं अगर आप डेली बेसिस पे अगर आप आर एस आई और M S, M S C D को अगर चेक करें कुछ टेक्निकल इंडिकेटर्स को, तो आर एस आई इसका न्यूट्रल दिखा रहा है 51.32 वैल्यू के साथ। वहीं एम एस सी डी इसका 0.61 दिखा रहा है जो कि बुलिश है। एम एफ आई यानी मनी फ्लो इंडेक्स की बात करेंगे तो 68.10 है जिसके ऊपर ये बहुत ज़्यादा बेरिश है। तो ये कुछ अगर हम इसके अलावा अगर हम बात करें एम एस सी डी या आर एस आई की अगर हम बात करें डेली बेसिस पे ना, अब वीकली बेसिस पे अगर आर एस आई चेक करेंगे तो वहाँ पे भी आपको ये बहुत ही ज़्यादा, बहुत ज़्यादा क्या उस पर भी आपको न्यूट्रल ही दिख रहा है। एम एस सी डी अगर आप देखें वीकली बेसिस पे तो बेरिश है। वहीं अगर आप एम एफ आई देखें यानी मनी फ्लो इंडेक्स तो 64.01 है जिसके ऊपर ये बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रल है। स्टेक होल्डिंग पैटर्न आपको मैंने बता ही दिया था, तो इन पॉइंट्स को ध्यान रखिए और अपना ख्याल रखिए। मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ और अपडेट करते हुए ज़रूर मिलूँगा। और इसके अलावा अगर आप financemarket को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो please make sure to hit the subs button and bell icon को ज़रूर हिट करें, उससे नोटिफिकेशंस आप तक मिलती हैं डायरेक्टली, आपको पता चलता है। और दूसरी चीज़ ये है कि अगर आपको डीमैट अकाउंट ओपन कराना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स देखिए, वहाँ पे आपको एक लिंक मिलेगा upstox में अकाउंट ओपन कराने के लिए, तो आप वहाँ क्लिक कर सकते हैं। या आपका कोई चाहने वाला है, जानने वाला है जिसको ज़रूरत है, आप उसको ये लिंक रेफ़र कर सकते हैं। Take care guys.